नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. modi surname मामले में राहुल गांधी पर आज फैसला आना है। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी दो साल की सजा को चुनौती देते हुए। राहुल गांधी ने सीधे तौर पर कहा था कि गुजरात हाई कोर्ट से झटका लगने के बाद हम सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे। उन्हें पूरी उम्मीद थी कि गुजरात हाई कोर्ट से उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा। अब सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट का रुख कर चुके हैं राहुल गांधी और राहुल गांधी के इस पूरे मामले को लेकर जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ आज बहुत बड़ा फैसला सुनाने वाले हैं। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर दो सवाल बनते हुए नजर आ रहे हैं, ये राहुल गांधी के लिए एक सवाल तो राहत देता है, लेकिन दूसरा सवाल उनके करियर को कहीं ना कहीं खत्म करने के कगार पर पहुंच जाता है। पहला मामला यहाँ पर यह है कि अगर राहुल गांधी को मानहानि केस में राहत मिल जाती है और सीधे तौर पर दो साल की सजा उनसे हट जाती है तो संसद सदस्यता वापस मिल जाएगी राहुल गांधी की और यहाँ पर आने वाले चुनाव में राहुल गांधी चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर राहुल गांधी के खिलाफ में फैसला सुनाया गया या यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई की तारीख को आगे बढ़ाया गया तो सीधे तौर पर देखा जाएगा कि राहुल गांधी मानहानि केस में फंसते जाएंगे और दो हज़ार चौबीस के चुनाव में यहाँ पर जो प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे थे वो सपना कहीं ना कहीं धराशायी हो जाएगा, क्योंकि अगर दो साल की सजा बरकरार रहती है तो ऐसे में राहुल गांधी का चुनाव में उतरना नामुमकिन हो जाएगा। छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते हैं जब तक ये सजा कम नहीं होती है या इससे बाइज्जत बरी नहीं हो जाते हैं। अगर यहाँ पर छह साल तक वो चुनाव नहीं लड़ेंगे तो आप समझ सकते हैं कि कई सालों तक राहुल गांधी का राजनीति में ना उतरना या फिर किसी भी चुनाव को ना लड़ना, एक तरीके से राहुल गांधी ने जो भारत जोड़ो यात्रा से अपने वर्चस्व को कायम किया था वो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तरीके से धराशायी होता हुआ नजर आएगा। अब ये देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट में क्या फैसला सुनाया जाएगा। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।